Hello everyone, welcome back to our channel. Hello friends, मैं पूनम स्वागत करती हूँ आपका cooking passion चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देर के रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
आज मैं आपके साथ हरे मटर और सोया चंक्स से बनी हुई बहुत ही औसम टेस्ट वाली सब्ज़ी की रेसिपी शेयर करूँगी, जिसे मैंने बिल्कुल ऑथेंटिक तरीके से बनाया है। फ्रेंड्स, रियली आपको इतना अमेजिंग टेस्ट लगेगा इसका, जिसको भी खिलाएँगे उंगलियाँ तक चाट जाएँगे लोग। इसको मैंने पिसे हुए मसालों से नहीं बनाया, वीडियो को स्किप मत करना, जिसके लिए मैंने हरे मटर लिए हैं, जिसे मैंने छीलकर दो तीन पानी से धोकर ले लिया है। और सोया चंक्स मार्केट में ईजिली मिल जाता है, आप किसी भी साइज़ का ले सकते हैं। मैंने छोटे साइज़ का लिया, आप बड़े साइज़ का भी ले सकते हैं। तीन मीडियम साइज़ के प्याज को रफली चॉप करके लिया, इसमें चार से पाँच लहसुन की कलियाँ हैं, आधा इंच अदरक का टुकड़ा है और मैंने थोड़े से हरे प्याज भी यूज किए, मेरे पास रखे थे, अगर ना हो तो स्किप कर लें। पाँच से छः हरी मिर्च को फाइन चॉप करके लिए, जिससे ग्राइंड करने में आसानी होगी। और दो बड़े साइज़ के टमाटर को रफली चॉप करके लिए, आप प्यूरी नहीं बनाएंगे क्योंकि जैसे पहले लोग प्यूरी का यूज नहीं करते थे वैसे ही बनाएंगे। हाफ टी स्पून जीरा, दो पिंच हींग और ये मैंने थोड़ा सा जावित्री लिया है क्योंकि मसालों को ग्राइंड करके बनाएंगे, सोक करके, पिसे हुए मसालों का यूज नहीं करेंगे। थ्री टीस्पून ये मैंने साबुत धनिया लिया है, एक छोटा तेज़ पत्ता, चार से पाँच लौंग, दो हरी इलायची, एक बड़ी इलायची, हाफ चक्रफूल, तीन छोटी तीखी लाल मिर्च ली है क्योंकि हरी मिर्च ज़्यादा क्वांटिटी में तो इसका यूज हम कम करेंगे, तीखा आप अपने अकॉर्डिंग ही रखें। थोड़ा सा रतन जोत लिया, अगर आपके पास ना हो तो आप स्किप कर लें। पाँच से छः काली मिर्च ली है, हाफ हाफ टी स्पून जीरा लिया है, दो छोटी दालचीनी टुकड़ा लिया है मैंने, थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया, वन टीस्पून कसूरी मेथी, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक लिया है, वन टीस्पून हल्दी पाउडर। अब मसालों में हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे जिससे सोक हो जाए तो ग्राइंड करने में आसानी होगी। और इनको हम दस मिनट के लिए सोक करके रख देंगे। इतने हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। गैस को ऑन करके मैंने पैन रखा, उसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाला। गैस का फ्लेम हाई टू मीडियम है और इसमें मैंने गर्म होते ही बड़ी को डाल दिया। इसको कवर नहीं करेंगे, एक बॉयल आने देंगे जिससे बड़ी हमारी सॉफ्ट हो जाएगी। और फ्रेंड्स, मैं आपको ट्रिक दूंगी अभी कि सोया बड़ी की सब्ज़ी आप बनाएं तो उसको कैसे आप किस प्रोसेस से आप उसको सोक करने के बाद करें कि जिससे बड़ी आपकी क्रैक नहीं होगी जब आप निचोड़ेंगे। देखिए मैंने ग्राइंड कर लिया है और थोड़ा सा पानी डाल देंगे ग्राइंडिंग जार में, जो हमारे मसाले लगे हुए हैं उसको ही धोकर और हल्दी पाउडर को ऐड करके मिक्स कर देंगे। ये मैंने प्याज, अदरक और हरी मिर्च जो मेरा लहसुन था उसको मैंने ऐसे फाइन चॉप कर लिया है क्योंकि जैसे पहले लोग बनाते थे तो चॉप करके ही डालते थे, प्यूरी नहीं बनाते थे। फ्रेंड्स, मैंने सोया चंक्स का पानी, गर्म पानी को हटाकर में से मैंने इसमें नॉर्मल पानी ऐड किया है और थोड़ी देर इन्हें डिप रहने दिया। उसके बाद देखिए हम इनको निचोड़ेंगे तो ये टूटेंगी नहीं। ऐसे हम डायरेक्ट जब निचोड़ लेते हैं सोया बड़ी को गर्म पानी से ही तो वो क्रैक हो जाती हैं, फिर वो सब्ज़ी का टेक्सचर ख़राब करती हैं और देखने में भी नहीं अच्छी लगती और खाने में भी टेस्ट नहीं आता। ये देखिए, आपको निचोड़ कर मैंने दिखाया तो वो बिल्कुल भी नहीं टूटी है तो आप इस प्रोसेस को ज़रूर फॉलो करके देखना। अब मैंने कढ़ाई को गैस पर रखा है, उसमें मैंने ऑयल डाला, गैस का फ्लेम हाई टू मीडियम है। आप जो भी ऑयल यूज़ करते हैं उसका यूज़ कर सकते हैं। मैंने सोया बड़ी को उसमें डालकर फ्राई कर लिया, ये देखिए अच्छे से फ्राई हो गई है। अब इनको निकाल लेंगे एक्स्ट्रा ऑयल निकाल कर और वही ऑयल को हम सब्ज़ी बनाने में यूज़ करेंगे। गरम है फुल तो पहले हींग जीरा को डाल देंगे और क्रैकल होने के बाद मैंने एक तेज़ पत्ता डाला है। गैस का फ्लेम अब मैंने हाई टू मीडियम से थोड़ा सा लो और कर दिया है। मैंने उसमें चॉप किया हुआ प्याज को भी डाल दिया है और प्याज का कलर चेंज होते सबसे पहले हम टमाटर को ऐड करेंगे, जिससे टमाटर हमारे थोड़े सॉफ्ट हो जाएँगे। हम इनको मेल्ट नहीं करेंगे, थोड़ा सा इसमें नमक डाल देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। इससे क्या होगा, टमाटर हमारे सॉफ्ट हो जाएँगे और थोड़ी देर भून लेंगे। उसके बाद मसालों को ऐड कर देंगे। रियली फ्रेंड्स, इस प्रोसेस से आप बनाकर ट्राई करना, आपको इतनी अमेजिंग टेस्ट की ये सब्ज़ी लगेगी, जो नॉनवेज लवर है उनको भी इतना पसंद आएगी ये सब्ज़ी। और इसको हम अच्छे से मिक्स करते हुए भून लेंगे। इतनी अमेजिंग खुशबू आ रही है मेरे किचन में, जो फ्लेवर है मसालों का, उसका अरोमा का, मैंने कवर करके दो से तीन मिनट इसे कुक किया है। और देखिए इसमें से ऑयल रिलीज़ हो गया, थोड़ा सा हरा धनिया मैंने ऐड किया। फ्रेंड्स, इस समय बहुत ही फ्लेवरफुल हरा धनिया होता है, इसका बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्मेल होती है, तो मैंने ऐड किया है जिससे इसमें अच्छी सी खुशबू आ जाए। और देखिए ऑयल रिलीज़ हो गया, मसाले मेरे कुक हो गए हैं, तो अब इसमें हरी मटर को पहले ऐड कर देंगे और मिक्स करते हुए थोड़ी देर भून लेंगे। अब सोया बड़ी को भी ऐड कर देंगे और इसको भी थोड़ी देर मिक्स करते हुए भून लेंगे, जिससे क्या होगा, इसमें अंदर तक सारे मसाले अब्जॉर्ब हो जाएँगे और सोया बड़ी हमारी सॉफ्ट भी हो जाएगी, तो खाने में बहुत ही जूसी लगती है। फ्रेंड्स, चैनल पर न्यू हो तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो, जिससे मेरे आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और देखिए मैंने इसमें टोटल हम दो कटोरी, इस कटोरी से ही मैंने पानी ऐड किया। आप अपने हिसाब से ग्रेवी की थिकनेस को कम ज़्यादा रख सकते हैं, बट हम बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे, सेमी थिकनेस रखेंगे। तो मैंने दो कटोरी ऐड किया है क्योंकि अभी ये कुक होने पे थोड़ा सा पानी इसमें कम हो जाएगा और बड़ी भी एब्जॉर्ब करती है। अब कवर करके इसे हम तीन से चार मिनट कुक करेंगे लो टू मीडियम पे। और बीच में मैंने इसे एक बार चेक किया था, मैंने चलाया था मिक्स करते हुए। ये देखिए सब्जी हमारी बनकर तैयार है। और एक बार हम मटर को चेक कर लेंगे, अगर मटर सॉफ्ट नहीं हुए होंगे तो फिर से इसे कुक करेंगे एक से दो मिनट के लिए। रियली फ्रेंड्स, इतनी अमेजिंग खुशबू आ रही है। आप पिसे हुए मसालों से या बहुत सारी प्यूरी डालकर भी सब्जी बनाते होंगे तब भी वो टेस्ट नहीं आता होगा जो इतनी फ्लेवरफुल ये सब्जी लगेगी आपको, इतनी अच्छी खुशबू आएगी कि पड़ोसी भी पूछेंगे कि आपने कौन सी सब्जी बनाई। देखिए मैंने गैस को ऑफ कर दिया, थोड़ा हरा धनिया डाला और ये देखिए प्लेटिंग करके आपको दिखाती हूँ।
आप इसको रोटी, पूड़ी, पराठे, राइस किसी के साथ भी खाकर इंजॉय कर सकते हैं। इतना अमेजिंग टेस्ट है इसका। आप बनाएँगे तो लोग बनते ही देखकर दौड़ पड़ेंगे खाने के लिए। तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को ट्राई करने के बाद मुझे फीडबैक ज़रूर बताना कि आपको मेरी ये हरे मटर और चंक्स की रेसिपी कैसी लगी और अच्छी लगे तो ज़्यादातर अपने फ्रेंड्स और के साथ शेयर करना, लाइक कमेंट भी करना। चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को प्रेस करना जिससे मेरी अमेजिंग सी रेसिपी आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। और प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें, आपका सपोर्ट से ही हम आगे बढ़ेंगे, तो प्लीज़ सपोर्ट करके आगे बढ़ने के लिए मुझे मोटिवेट करें। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching my video. Love you to family.